नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे एम ए एन यानी मैन के बारे में। अपने टाइम की एक सक्सेसफुल कंपनी कैसे कुछ सालों के बाद भारत को छोड़कर चली गई, ये आज के वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए फिर वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये बात है साल 2003 की। भारत की एक बड़ी automobile company Force Motors mini bus और मिनी trucks को बनाती थी। तब फोर्स मोटर्स ने सोचा कि हम भी एच सी बी यानी बड़े trucks को बनाएंगे। प्लान तो काफ़ी अच्छा था, पर फोर्स मोटर्स ये जानता था कि किसी नए प्रोजेक्ट को डेवलप करना कोई आसान बात नहीं है, क्योंकि एक नई गाड़ी को डिज़ाइन और डेवलप करने के लिए सात से आठ साल का समय लगता है, क्योंकि उसमें प्रोडक्ट की प्रोटोटाइप बनाना, रोड टेस्ट करना, ए आर ए आई से अप्रूवल लेना, प्रोडक्शन स्टार्ट करना जैसे बहुत सारे काम होते हैं। इन सबसे बचने के लिए फोर्स मोटर्स ने एक आइडिया लगाई कि हम खुद की टेक्नोलॉजी नहीं बनाएंगे, हम किसी दूसरी कंपनी की टेक्नोलॉजी यूज करके भारत में गाड़ी बनाकर बेचेंगे। तो इसीलिए फोर्स मोटर्स ने मैन कंपनी को अप्रोच किया और इस प्रपोजल को मैन कंपनी ने एक्सेप्ट कर लिया और फोर्स मोटर्स को अपने trucks के engine, axle, cabin, chassis use करने का लाइसेंस दे दिया और गियरबॉक्स फोर्स कंपनी ने जेडएफ कंपनी से मंगवा लिया। अब फोर्स मोटर्स के पास सारे पार्ट्स आ चुके थे, बस गाड़ी बनाने की देर थी। फोर्स मोटर्स ने भारत की सड़कों पर प्रोटोटाइप्स की टेस्टिंग करना शुरू कर दिया था और टेस्टिंग करते करते तीन साल बीत गए। अब आया साल 2006। मैन कंपनी ने भारत में आने का पूरा मन बना लिया था। फोर्स मोटर्स के साथ भारत में मैन कंपनी ने एंट्री कर दी थी। इस कंपनी ने मध्य प्रदेश के पीथमपुर इंडस्ट्रियल एरिया में अपना प्लांट सेटअप किया। इस प्लांट में हर साल 10 से बारह हजार गाड़ियों का प्रोडक्शन हो सकता था। 2006 में फोर्स मोटर्स के पास man india के 70% शेयर थे और मैन के पास सिर्फ 30% शेयर्स थे। 2008 में मैन कंपनी ने फोर्स कंपनी से और 20% शेयर्स को खरीद लिया और इसकी वजह से दोनों कंपनियों के पास 50-50% शेयर हो गया था। मैन कंपनी भारत में सी एल ए रेंज के अंतर्गत trucks, टिपर्स, आरएमसी, ट्रैक्टर्स और buses की मैन्युफैक्चरिंग करता था। इनके प्रोडक्ट्स को लोग काफी पसंद करते थे। कंपनी का सेल्स दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा था। इनकी trucks को बहुत सारे लोगों ने खरीदा था, पर buses को बहुत ही कम लोगों ने खरीदा था। मैन कंपनी की buses को सबसे ज्यादा पौलो ट्रैवल्स गोवा ने खरीदा था। इनके पास man buses का भारत का सबसे बड़ा फ्लीट आज भी मौजूद है। मैन कंपनी ने भारत में काफी अच्छा खासा मार्केट होल्ड बनाया था। ये सिलसिला साल 2016 तक चला। अब आ गया साल 2017। ये वही वक्त था जब भारत से एक बड़ी ऑटोमोबाइल कंपनी भारत को छोड़कर जाने वाली थी, जिसका नाम था शेवरलेट यानी जनरल मोटर्स। भारत में ये कंपनी कार्स बनाती थी, पर लो सेल्स के चलते ये कंपनी भारत को छोड़कर जा रही थी। और उस समय और एक कंपनी भारत को छोड़कर जाने वाली थी अपने प्रोडक्ट फेलियर के कारण, जिसका नाम था मल्टिक्स।
ये आयशर और पोलराइज कंपनी के जॉइंट वेंचर का परिणाम था। इन्होंने एक मल्टीपर्पज व्हीकल को बनाया था जो भारत में फेल हो गया। साल 2017 में मैन कंपनी के सेल्स पर काफ़ी फ़र्क पड़ा था। सेल्स काफ़ी कम हो रहा था, पर कंपनी हार मानने के लिए तैयार नहीं थी। इन्होंने इतने बुरे समय में भी कंपनी को चालू रखा था। अब आई सबसे मुश्किल घड़ी, यानी साल 2018। इस कंपनी की चचेरी बहन यानी स्कैनिया ने अपने बस प्रोडक्शन को भारत में बंद कर दिया था। आप में से बहुत सारे लोग इस बात को जानते नहीं होंगे कि स्कैनिया और मैन एक ही कंपनी के अंडर काम करते हैं, जिसका नाम है वोक्सवैगन। गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया ने B S six emission norms की प्रायर नोटिफिकेशन जारी कर दी थी। एक अप्रैल 2020 से भारत में B S six emission norms लागू हो गए। इस बात को सुनकर बहुत सारी कंपनियों ने अपने इंजन और गाड़ियों को अपग्रेड करना शुरू कर दिया था, पर इस बात से मैन कंपनी के पैरों तले ज़मीन खिसक गई, क्योंकि मैन कंपनी जानती थी कि गाड़ियों को बी एस सिक्स में अपग्रेड करना बहुत ही खर्चीला काम है और हर गाड़ी की मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट तीन से साढ़े तीन लाख रुपए तक बढ़ने वाली थी, जिसका सीधा सीधा मतलब ये था कि गाड़ी के सेल्स पर बहुत बुरा असर पड़ने वाला था। ऐसे ही सेल्स कम चल रहा था और ऊपर से नई मुसीबत मैन कंपनी के पास आ गई थी, क्योंकि उस समय में भारत में टाटा, अशोक लीलैंड, भारत बेंज, महिंद्रा जैसे बड़े बड़े कॉम्पिटिटर मार्केट में मौजूद थे और इनकी गाड़ियों में ज़्यादा कुछ बदलाव इन्होंने नहीं किया था। वही रेंज जो इन्होंने शुरुआत में शुरू की थी उसी को अब तक कंटिन्यू करते आ रहे थे। गाड़ियों को चेंज की जरूरत थी पर इन्होंने उसे चेंज नहीं किया। अब कंपनी ने सोच लिया था कि हम भारत में सी एल रेंज को नहीं बनाएँगे, अब हम सिर्फ प्रीमियम रेंज के trucks के ऊपर ध्यान देंगे। इसका सीधा सीधा मतलब यह था कि मैन कंपनी को भारत में प्रोडक्शन बंद करना था। अब मैन कंपनी ने अपने प्लांट को बेचने की प्रोसेस शुरू कर दी थी और खरीदने वाले कंपनी से रिक्वेस्ट भी की थी कि आप हमारे 1000 वर्कर्स को भी अपने कंपनी में शामिल कर लो, पर दूसरी कंपनी सिर्फ प्लांट खरीदना चाहती थी, ना कि उनके वर्कर्स। इसी के चलते मैन कंपनी ने अपने प्लांट को बेच दिया, पर अपने 1000 वर्कर्स को बीच में नहीं छोड़ा, क्योंकि उन 1000 वर्कर्स पर 4000 लोग निर्भर थे। इसीलिए मैन कंपनी ने अपने वर्कर्स को कंपनी के वेंडर्स, डीलर्स और सर्विस स्टेशंस पर जॉब दिलवा दिया। मैन कंपनी ने अपने प्रोडक्शन को भारत में तो बंद कर दिया था, पर इनके ग्लोबल trucks की रिसर्च एंड डेवलपमेंट भारत में होने वाली थी। अब जानते हैं मैन कंपनी के इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में। इस कंपनी के पास भारत की सबसे पहली front engine multi axle bus chassis मौजूद थी। उस समय में मार्केट में वॉल्वो, स्कैनिया, मर्सिडीज बेंज जैसी बड़ी बड़ी मल्टी एक्सल बस मौजूद थी, पर इस कंपनी ने इस चेसिस को लॉन्च करके काफी बड़ा काम किया था, क्योंकि उस समय में इस चेसिस को इन्होंने सिर्फ 45 यानी 45 लाख रुपए में लॉन्च किया था। अगर आज के समय से कंपेयर करें तो भारत बेंज कंपनी की single axle bus chassis almost 40 lakh rupees तक मिलती है। मैन कंपनी ने अपने चेसिस को काफी कम प्राइजेस पर लॉन्च किया था और ये काफी बड़ा प्लस पॉइंट था इस कंपनी का।
पर दोस्तों, इस गाड़ी को भी लोगों ने रिस्पॉन्स नहीं दिया, पर इस गाड़ी में काफ़ी सारी खूबियाँ थी, क्योंकि इस गाड़ी में आपको पावरफुल इंजन मिलता था, हर एक्सल पर आपको एयर सस्पेंशन मिलता था, जो आपको बड़ी बड़ी प्रीमियम buses में मिलता है। गाड़ी की लेंथ भी काफ़ी अच्छी खासी थी, पर ऑपरेटर्स ने इस बस में कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाया था, इसी के चलते ये गाड़ी भी फेल हो गई। अगर इस बस पर बॉडी बिल्डिंग की जाती तो इस गाड़ी की कीमत ऑलमोस्ट 65 लाख रुपीस तक जा सकती थी। मैन कंपनी के इस प्रोडक्ट के फेल होने के बाद AMW यानी एशियन मोटर वर्क्स कंपनी ने भी मैग्नस नाम से एक बस को लॉन्च किया था, पर वो भी लो सेल्स के चलते फेल हो गई। अब जानते हैं मैन कंपनी के आफ्टर सेल सर्विस के बारे में। भारत में इनके बहुत ही कम जगहों पर सर्विस स्टेशन अवेलेबल है, जहां पर इनकी गाड़ियों की सर्विसिंग और मेंटेनेंस होती है। तो बस यही था इस वीडियो के लिए। अगर आपको हमारा छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत।